सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। किसी भी रेस्टोरेंट की पहचान उसकी खास सर्विस या डिशेस से होती है। यही वजह है कि खाने के शौकीन लोगों की भीड़ इन रेस्टोरेंट में हर वक्त लगी रहती है। मगर दुनिया में कई ऐसे रेस्टोरेंट भी हैं जो अपनी अजीबोगरीब थीम के कारण मशहूर हैं। यह अजीबोगरीब रेस्टोरेंट किसी अजूबे से कम नहीं है। इन रेस्टोरेंट में खाने के साथ साथ ग्राहकों को मोहित करने वाली अनेक प्रकार की कई अजीबोगरीब चीज़ें देखने को मिलती हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया के सबसे अजीबोगरीब रेस्टोरेंट्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं स्काई रेस्टोरेंट की। अगर आपको आसमान में बैठकर खाने का मौका मिले तो क्या आप यह मौका अपने हाथ से जाने देंगे? अगर नहीं तो आपको बता दें कि बेल्जियम में एक अकेला ऐसा रेस्टोरेंट है जो हवा में लटका हुआ है। यहाँ क्रेन की मदद से 50 मीटर की ऊंचाई पर एक डाइनिंग टेबल लगाई जाती है, जहाँ बैठकर लोग खाने के साथ साथ दूर के नज़ारे का मजा भी लेते हैं। दूसरे नंबर पर बात करते हैं वाटरफॉल रेस्टोरेंट की। फिलीपींस के लब्सिसिन वाटरफॉल रेस्टोरेंट के अंदर खूबसूरत झरना है जो देखने योग्य है। यह रेस्टोरेंट नारियल के बागों के बीच में बना हुआ है जो सी फूड के लिए प्रसिद्ध है। होटल का फर्नीचर बम्बू का बना हुआ है और यहाँ आने वाले हर ग्राहक को जूते चप्पल उतार के आना पड़ता है, क्योंकि खाना खाते हुए पैरों के नीचे से पानी बहता है। ये वाटरफॉल इस जगह को रोमांटिक बना देता है। हालांकि ये नेचुरल नहीं है, लेकिन इसको देखकर आपको नेचर की गोद में होने का एहसास होगा। इस रेस्टोरेंट की एक खास बात यह भी है कि यहाँ लंच के अलावा और कुछ नहीं मिलता। तीसरे नंबर पर बात करते हैं the modern toilet restaurant की। जापान के इस अजीबोगरीब रेस्टोरेंट ने तो सभी हदें ही पार कर दी। इस रेस्टोरेंट में सभी क्रियाएं एक टॉयलेट के रूप में की जाती हैं। यहाँ बर्तनों की जगह टॉयलेट में काम आने वाली चीज़ें जैसे flush sheet, bath tub, mug आदि का प्रयोग किया जाता है। होटल के अंदरूनी भाग को भी एक टॉयलेट के रूप में सजाया गया है। यहाँ आने वाले ग्राहकों को टॉयलेट की सीट पर ही बैठाया जाता है। उन्हें flush sheet, bath tub, mug जैसी चीज़ों में ही खाने को दिया जाता है। ऐसी ही और बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।